तो दोस्तों बात करने जारों Samsung Galaxy M30s और MI A3 के बारे में क्योंकि दोनों के ही स्पेशिफिकेसं लगवक्त सेम है और प्राइसिंग भी लगवक्त सेम है जैसे कि M30s का 4GB 4GB वेरियंट आता है 14,000 रुपए का तो A3 का आता है 4GB 4GB वेरियंट 13,000 रुपए का M30s का 680 2GB वेरियंट आता है 17,000 रुपए का तो वही वेरियंट एमे यह थरीका आता है 16,000 रुपए का तो 1,000 रुपए के डिफेरेंस में आपको स्परेशन का डिफेरेंस मिलता है तो उस कंडिशन में कौन से डवेसिपको पर्चिस करना चाहिए डिस्प्ले किसका कैसा है यह सारी चीज है इस वीडियो में डिसकस करने वाले में तो चलिए सबसे पहले इस कंपेरिजिन के शुरुवात करते हैं डिजाइन से दोस्तों सबसे पहले अगर डिजाइन की बात करें तो यह है डिजाइन Galaxy M30S अब यहां पर डिजाइन की बात करें तो दोनों का ही डिजाइन एक डम अमेजिंग लगता है अब यहां पर डिपेंड करता है जैसे की डिजाइन के बारे में हमेशा बोलता हूं कि यह अपीन पर डिपेंड करता है कि आपको इस में से कौन सा डिजाइन पसंद आता है अगर मेरे अपनीन की बात की जाए तो मुझे MI A3 का design यहां ज़्यादा भूपसूरत लगता है बाकी का build quality की बात करें तो MI A3 पर फिंट पर में बलता है आपको Gorilla Glass 5 का protection जब कि Galaxy M30s के बारे में कुछ confirm नहीं है कि यहां पर किस glass पर protection दिया गया है जया निकर compactness की बात करें तो उस condition में MI A3 ज़्यादा compact device है as compared to Galaxy M30s अब उसके लिए display size भी जिपमेदार है क्योंकि A3 में आपको मिलता 6 inch का display तो वहीं Galaxy M30s में आपको मिलता 6.4 inch का display तो display size बड़ा होने की वज़े से यहां पर Galaxy M30s थोड़ा सा बड़ा है as compared to MI A3 अब आपको compact device ज़्यादा पसंद आते हैं तो उस condition में MI A3 आपको ज़्यादा पसंद आएगा M30s के comparison में इसके लबा Galaxy M30s में आपको एक बड़ा plus point यह मिलेगा कि यहां पर आपको मिलता triple slot यानि कि दोनों SIM और SD card आप Galaxy M30s में एक साथ यूज कर सकते हो जबकि वही MI A3 में आपको मिलता hybrid SIM slot यानि कि या तो आप यहां दोनों SIM एक साथ यूज कर पावी या फिर एक SIM एक memory card बात करेंगा डिस्प्ले की तो Galaxy M30s में आपको मिलता 6.4 इंच का full HD plus super AMOLED display जिसका PPI है 403 वही MI A3 में आपको मिलेगा 6 इंच का HD plus super AMOLED display जिसका PPI है 286 तो जो main difference आपका रहेगा वो रहेगा K1 PPI का यानि कि यहां पर आपको high PPI का display मिलता है high resolution का display मिलता है Galaxy M30s में तो थोड़ों सा display sharp है बाकी का brightness दौनों की एकदम amazing है दौनों ही डिस्प्ले को या दौनों ही डिस्प्ले को आप आउट्डों में बड़े आरहम से यूज कर सकते हो दौनों ही डिवैसे में आज के ट्रेंड को follow करता हुआ यू टैप नोश डिस्प्ले मिलता है यानि कि यहां भी किसी तरह को इश्यू नहीं है overall दौरों का ही डिस्प्ले एक दम कमाल का है अब यहां पर भी Galaxy M30s में भी आपको Android पर बेस्ट Android वर्जन ही मिलेगा लेकिन यहां पर UI दिया गया है Samsung का खुत का One UI जिसका वर्जन है 1.5 अब फीचर्स की बात करें तो क्योंकि यहां पर Galaxy M30s में आपको मिलता है One UI तो यहां पर आपको एक दिम कमाल कमाल के ज्यादा एक्षा फीचर्स मिलेंगे as compared to MI A3 MI A3 में आपको बहुत बेसिक फीचर्स मिलेंगे तो बात करें अगर MI A3 की तो यहां पर आपको मिलता है Stock Android तो no doubt यहां पर आपको ज़्यादा अच्छी पर्पोमिस देखने को मिलेगी मतलब ज्यादा स्मूध है यह Stock Android as compared to One UI लेकिन अगर फीचर्स की बात करें तो उस condition में दिया गया है यहां पर आपको जरूरी जरूरी कुछ जो भी दिया गया है वो सारे शॉटकर्स आपको यहां मिल जाते हैं इनवर्ट कलर्स वगएरा का option तो मतलब बहुत बेसिक फीचर्स आपको यहां MI A3 के अंदर मिलते हैं वहीं बात करने हैं Galaxy M30S की अब जैसे MI A3 में आपको दो यह तीन थीम ही सुच करने का option मिलता है डार्क लाइट या फिर वालपेपर के अगोडी लेकिन यहां पर आपको पूरा थीम इस्टोर दिया गया है Galaxy M30S में जिसमें से आप कई सो थीम डाउनलोड कर सकते हो आइकों शेंज करने का भी option मिलता है इसके अलाब़ा आपको यहां पर दिया गया है जो कि मेरा फैबरीट फीचर है इसके लाबर सेक्योर्ट की बात करो तो Galaxy M30S में भी आपको रेर पर fingerprint scanner दिया गया है और face unlocking system भी आपको यहां मिल जाता है कुछ advanced features की बात करा तो smart pop-up दिया गया है कई सारे आपको यह gesture controls मिल जाती है इसके आपको यहां मिल जाता है Dolby Atmos का support भी आपको Galaxy M30S में मिल जागा लेकिन यह cable headphone के लिए है तो UI के बार में एक ही चीज़ बोरूँगा अगर fast और smooth UI आपका first preference है तो फिर MI A3 का UI आपको ज्यादा पसंद आएगा लेकिन अगर features आपकी main priority है तो फिर Galaxy M30S का One UI आपको ज्यादा पसंद आएगा बातकर नगर camera की तो दोनों ही devices में आपको रेर पर triple camera setup दिया गया है पहले बातकर नगर यहां पर primary camera दिया गया 48 Megapixel का जिसका अपर्चा साइज आप 2.0 दूसरा 8 Megapixel का आपको मिलता है यह Ultra wide lens और 5 Megapixel का depth sensor इसके अलावा यहां आपको मिलता 16 Megapixel का front camera जिस 32 Megapixel का front camera जिसका अपर्चा साइज आप 2.0 बातकर नगर camera features की तो दौनों ही devices में Auto Pro पैनोला mode दिये गए हैं दौनों ही devices में आपको Net mode भी मिल जाएगा Portrait mode भी आपको दौनों ही devices में दिया गया है रेर और front दौनों के लिए वीडियो recording की बातकर तो दौनों की devices से आप 4K तक का यानिकी Ultra HD वीडियो record कर सकते हो Galaxy M30s में आपको 60fps का support नहीं मिलेगा जबकि AMI A3 से आप Full HD तक का वीडियो 60fps का भी record कर सकते हो तो ये एक plus point आपको AMI A3 में मिलेगा बाकी का दौनों में ही आपको slow motion का option मिल जाता है लेक यहां पर in short बात करना तो rear camera में Galaxy M30s बैतर है तो वहीं front camera में MIA3 यह कुछ camera samples है जो आप देख सकते हो यहां से आपको अंदाजा हो जाएगा यह किस device पर आपको किस condition में कैसी performance देखने को मिलती है Macro shot की बात करें तो वहां आपको अच्छा color production देखने को मिलेगा M30s में और उसके सामने MIA3 के photos कभी-कभी free के नजर आते हैं बागी का 48 megapixel के photos की बात करें के high resolution के photos की तो उस condition में M30s में आपको अच्छी dynamic range देखने को मिलती है इसके अलावा detailing भी आपको M30s में जादा अच्छी देखने को मिलेगी wide angle shot में भी M30s से आप wider photos capture कर सकते हो as compared to MIA3 हाले कि low light photography की बात करें तो उस condition में MIA3 ज्यादा बैता है क्योंकि वहाँ पर rare camera का purchase size of 1.8 तो वही M30s के rare camera का purchase size of 2.0 तो इसलिए आपको यहाँ MIA3 में low light के लिए अच्छी performance देखने को मिलती है as compared to M30s front camera की बात करने तो यहाँ MIA3 completely M30s से बैतर है जैसा कि आप यह photos देख सकते हो color production आपको एकदम कमाल का देखने को मिलता है MIA3 की selfie में beauty effect भी एकदम बढ़िया है natural photos आपको मिलते है इसके अलबगा detailing की बात करने तो यहाँ तो completely MIA3 galaxy M30s को बीट करता है क्योंकि MIA3 में आपको मिलता 32 Megapixel का front camera वही M30s में दिया गया है 16 Megapixel का front camera यानि कि जो चीज मैंने पहले बोली और फिर बोलूँगा rare camera के लिए galaxy M30s इस पेसली video recording के लिए तो front camera के लिए MIA3 ज्यादा बैतर रहेगा अब दोस्तों बात करते हैं दोनों ही devices के hardware की तो same thing Galaxy M30s में आपको मिलता Exynos का 9611 processor वही MIA3 में आपको मिलता Snapdragon 665 processor दोनों ही devices के charging भी चॉफंजी भी variant मेरे यूज की है और जो मेरे experience दोनों के साथ रहा common use में वहाँ एकदम कमाल का रहा दोनों ही devices एकदम कमाल का perform करते हैं multitasking की बात करने तो उस condition में M30s थोड़ा सा बहतर है as compared to MIA3 लेकिन MIA3 पर भी आप अच्छी multitasking कर सकते हो इसके अलबा gaming की बात करने तो वहां completely M30s MIA3 से जाता बहतर है जैसे बात करें PUBG की जो की आज काफी popular game है सभी खेलते हैं तो PUBG की बात करें तो M30s पर आपको ultra frame rate का support मिलता है HDR graphics पर और high graphics पर इसके अलबा smooth graphics पर आपको extreme frame rate का support मिलता है M30s पर जो की बहुत बड़ी कमाल की बात है और जो experience रहा मेरा gaming का PUBG के लिए M30s पर वह भी उद्दम कमाल कर रहा super smooth performance आपको M30s पर मिलती है वहीं बात करेंगर M30s की तो high graphics पर आपको medium frame rate का support मिलता है और smooth graphics पर आपको मिलता है high frame rate का support ultra frame rate या फिर extreme frame rate का support आपको यहां नहीं मिलेगा तो smooth graphics और high frame rate पर जब आप यह gameplay करते हो तो आपको अच्छी performance देखने को मिलती है M30s पर आपको मिलती 6000 mh की powerful battery और यह 15 watt fast charging support करता है वही MIA3 की बात करेंगर तो यहां आपको मिलती है 430 mh की battery और यह device 18 watt fast charging support करता है battery backup की बात करेंगर तो बहुत basic use पर यहां मेरा 1.5 दिन MIA3 चलता है तो दो दिन चल जाता है मेरा galaxy M30s और थोड़ा सा heavy use कर देते हैं तो एक दिन चलता है मेरा MIA3 और उस condition में same use पर लगवर जीड़ दिन मेरा M30s चल जाता है यानि कि battery backup में M30s MIA3 से बहतर है तो यही था मेरा दौरों ही devices के वीच full comparison सारी चीजह मैंने यहां बता दें design, display, UI features, camera, hardware, battery अब मैं यहां आपको simple से एक बात बोलूँगा अगर gaming आपके first priority है तो फिर M30s आपके लिए जादा बहतर रहेगा बाकी का अगर MIA3 के बारे पर बात करें तो अगर आपको compact device चाहिए जहां selfie आपके first priority है gaming करतना चाहते हो लेकिन वह इतनी जादा first priority नहीं है रेर केमरा भी अच्छा चाहिए लेकिन सबसे अधा कमाल की चीज़ चाहिए selfie, AMOLED display होना चाहिए इसके अलावा device एकदम compact होना चाहिए तो फिर MIA3 आपके लिए जादा बहतर है बाकी का gaming आपकी first priority है रेर केमरा भी कमाल का होना चाहिए बैटरी होनी चाहिए तो फिर galaxy M30s आथ के लिए जादा अच्छा option आएगा अब अपनी use के according आपको decide कर सकती हो कि आपको कौन सा phone लेना चाहिए तो दोस्तों यही दा मेरा MIA3 और galaxy M30s के wishful comparison मुझे विडियो आपको जरूर पसंद आया होगा